जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel Unique Gyan में। आज हम BA 3rd Semester Geography का चैप्टर 6 देखेंगे, जिसमें हमें पढ़ना है मरुस्थलीकरण के विषय में और ठोस कचरे का हम निपटान कैसे कर सकते हैं इसके विषय में। इसके पहले हमने आपको 5 चैप्टर्स बहुत ही अच्छे तरीके से बताए हैं, जिससे आपको बहुत ज़्यादा हेल्प मिली होगी। अगर आपने नहीं देखा होगा तो आप चैनल पर विजिट कीजिए, प्लेलिस्ट मिल जाएगी BA 5th Semester Geography classes के नाम से, वहाँ पर आपको सभी क्लासेस आपको अवेलेबल मिल जाएंगी। फर्स्ट वीडियो इसमें syllabus का है, अगर आपको syllabus नहीं पता है तो आप syllabus अच्छे से वहाँ से देख सकते हैं। और TELEGRAM चैनल हमारा जो है वहाँ पर इन सभी चीज़ों के जो है TELEGRAM पर पीडीएफ नोट्स दी जाती हैं। अगर आपको पीडीएफ नोट्स चाहिए तो TELEGRAM चैनल ज्वाइन कीजिए, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। साथ ही साथ अगर आप TELEGRAM पर सर्च करते हैं Unique Gyan तो आज आपको हमारा चैनल भी वहां पर देखने को मिल जाएगा। तो चलिए देखते हैं मरुस्थलीकरण के विषय में या ठोस कचरे के निपटान के विषय में, दोनों टॉपिक को हम इस वीडियो में कवर करेंगे। हम छोटे-छोटे टॉपिक्स जो आपके अलग-अलग यूनिट्स में हैं सभी को यहाँ पर कवर कराया जा रहा है, आपको अच्छे से जिससे समझ में आ सके। पूरा वीडियो लेक्चर देखने के बाद कुछ भी आपका डाउट रह जाता है तो आप कमेंट करके हमसे पूछ सकते हैं। अपने दोस्तों के पास अवश्य शेयर कीजिए जिससे वह भी वीडियो का लाभ उठा सकें। चलिए देखते हैं मरुस्थलीकरण क्या होता है, मरुस्थलीकरण का अर्थ क्या है। मरुस्थलीकरण जो है उसका अर्थ है कि भूमि का मरुस्थल में बदल जाना, मरुस्थल जैसी स्थिति में पहुंचना ही मरुस्थलीकरण कहलाता है। भूमि का परिवर्तन किसमें हो जाना, मरुस्थल में हो जाना, वही मरुस्थलीकरण कहलाता है। यह प्रक्रिया है जिसमें भूमि की उर्वरता और उत्पादकता कम हो जाती है। तापमान अधिक होने के कारण वाष्पीकरण भी अधिक होता है, जिससे वह मरुस्थल में बदल जाता है। अर्थात कि कोई भी उर्वरक भूमि है, जब उसकी उर्वरता कम हो जाए, जब उसकी उत्पादकता कम हो जाए और तापमान जहाँ पर अधिक रहता है वहाँ पर ऐसा होता है। और वाष्पीकरण, जब तापमान अधिक रहेगा तो वाष्पीकरण होगा, और जब वाष्पीकरण होता है तो एक प्रकार से वहाँ पर अधिक वाष्पीकरण होने के कारण जो है वहाँ की जल जो है उस भूमि की वह वाष्पित हो जाती है और उसकी उर्वरता कम हो जाती है, उसकी उत्पादकता कम हो जाती है और उसके पश्चात वह जो भूमि है वह मरुस्थल में बदल जाती है। मरुस्थलीकरण एक गंभीर समस्या है जो विश्व के कई हिस्सों में पाई जाती है, खासकर शुष्क और अर्धशुष्क क्षेत्रों में। यह समस्या जलवायु प्र-, परिवर्तन, मानव गतिविधियों तथा प्राकृतिक कारकों के कारण हो रही है। कौन-कौन से? जलवायु परिवर्तन के कारण, मानव गतिविधियों और प्राकृतिक का-, कारकों के कारण हो रही हैं। मरुस्थल के दो भागों में बांटा गया है, जैसे कि एक उष्ण मरुस्थल अर्थात गर्म रेगिस्तान, एक शीत मरुस्थल जो कि ठंडे रेगिस्तान। उष्ण मरुस्थल का एग्जाम्पल आपको दें तो सहारा मरुस्थल और थार का मरुस्थल। थार का मरुस्थल जो हमारा है राजस्थान में, सहारा मरुस्थल जो है अफ्रीका में है। शीत मरुस्थल की बात करें तो अंटार्कटिक महा मरुस्थल जो है वह ठंडा रेगिस्तान, ठंडा मरुस्थल, शीत मरुस्थल है। दो प्रकार के मरुस्थल पाए जाते हैं। मरुस्थलीकरण के कुछ मुख्य लक्षण की बात करें तो जहाँ पर मरुस्थलीकरण होगा वहाँ पर वनस्पतियों की कमी होगी, मिट्टी की गुणवत्ता की कमी होगी, जलवायु की शुष्कता होगी, जैव विविधता की कमी होगी और भूमि का एक प्रकार से क्षरण हुआ होगा। तो वह एक प्रकार से ये सभी चीज़ें जो है मरुस्थलीकरण की एक मुख्य लक्षण होते हैं। मरुस्थलीकरण क्या होता है? मरुस्थलीकरण के अभी तक हमने आप, आपको अर्थ बताए। मरुस्थलीकरण एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें भूमि की उर्वरता और उत्पादकता कम होती है, जिससे वह मरुस्थल में बदल जाती है। और यह प्रक्रिया जो है मुख्य रूप से जलवायु परिवर्तन, मानव गतिविधियों और प्राकृतिक कारकों के कारण होता है। मरुस्थलीकरण के कारण को जाने, हमने लक्षण देख लिया, परिभाषा देख लिया, अर्थ देख लिया। अब ये क्यों होता है इसको हम जाने तो सबसे पहला उसका प्रमुख जो रीजन है, जो कारण है, वह है वनों की कटाई। वनों की कटाई के कारण जो है प्रकृति, पारिस्थितिक तंत्र, जैविक विविधता और जलवायु पर नकारात्मक प्रभाव पड़ता है। यह तो हमने पिछले चैप्टर में भी पढ़ा था, जिसमें हमने वनों की कटाई को बहुत ही विस्तार से पढ़ा हुआ है। अगर आपने नहीं देखा तो आप उसको अवश्य देखें, चैप्टर फाइव आपको मिल जाएगा। तो वनों की कटाई के कारण क्या होता है कि हमारी प्रकृति पर प्रभाव पड़ता है, पारिस्थितिकी तंत्र पर प्रभाव पड़ता है। कैसा प्रभाव पड़ता है? नकारात्मक प्रभाव पड़ता है, जलवायु पर जो है नकारात्मक प्रभाव पड़ता है। तो इन कारणों से वनों की कटाई से मरुस्थलीकरण एक प्रकार से होता है। सूखा, उच्च वायु तापमान के तहत वर्षा की कमी से सूखा पड़ता है और मरुस्थलीकरण का यह भी एक कारण है। अधिक चराई, 2005 और 15 के बीच में 31% घास के मैदान खो दिए गए चराई के कारण। अगला है जलवायु परिवर्तन, तापमान में वृद्धि, वर्षा में कमी और अधिक तेज हवाएं जो मरुस्थलीकरण को बढ़ावा देती हैं। मानव गतिविधियां, वनस्पति की कटाई, जानवरों के चारागाह, खेती के कारण मिट्टी की गुणवत्ता जो है खराब होती है। प्राकृतिक कारक कौन कौन से हैं? भूमि की ढलान, मिट्टी की प्रकृति और जलवायु के कारण जो है मरुस्थलीकरण होता जाता है। मरुस्थल के प्रभाव को हम देखें तो सबसे पहला प्रभाव है खाद्य सुरक्षा की कमी। मरुस्थलीकरण से खेती की भूमि कम होती है और जिससे खाद्य उत्पादन कम होता जाता है। जहाँ पर मरुस्थल होते हैं वहाँ पर खेती बहुत कम मात्रा में होती है या होती ही नहीं है, जिसके कारण जो है खाद्य उत्पादन कम हो जाता है और खाद्य एक प्रकार से जो वहाँ पर कमी हो जाती है। जैव विविधता की कमी, मरुस्थलीकरण में पेड़ पौधों और जानवरों की प्रजातियों की संख्या की कमी हो जाती है। अगला है जल संकट, मरुस्थलीकरण से जल संसाधनों पर दबाव जो है वह बढ़ता है। मानव स्वास्थ्य पर प्रभाव, मरुस्थलीकरण से वायु और जल प्रदूषण बढ़ता है और जिससे मानव स्वास्थ्य पर प्रभाव पड़ता है। क्षेत्र में खेती करना कठिन या संभव असंभव हो जाता है अगर जब मरुस्थलीकरण हो जाता है। पानी की गुणवत्ता जो है खराब हो जाती है। अकाल, गरीबी, सामाजिक संघर्षों की स्थिति आ जाती है। जैव विविधता को नुकसान पहुंचता है। प्रजातियां जो है विलुप्त होना शुरू कर देती हैं। प्राकृतिक आपदाओं में वृद्धि हो सकती है। ये सभी जो है किसके एक प्रकार से प्रभाव हैं, मरुस्थलीकरण के प्रभाव हैं। मरुस्थलीकरण को रोकने के लिए हमें जलवायु परिवर्तन को कम करने, वनस्पति की कटाई को कम करने और अस्थायी खेती को बढ़ावा देने की एक प्रकार से आवश्यकता है। अब हम देखेंगे ठोस कचरे के निपटान के विषय में। ठोस कचरे का निपटान एक महत्वपूर्ण मुद्दा है जिसे हमें ध्यान से रखना चाहिए। ठोस कचरे का निपटान करने के लिए निम्नलिखित तरीके जो हैं वह अपनाए जाते हैं। पहला है कूड़ा करकट को अलग करना। घर में उत्पन्न होने वाले कूड़े करकट को अलग-अलग श्रेणियों में बांटना चाहिए, जैसे कि प्लास्टिक, कागज़ और ग्लास। जब हम अपने घर में विभिन्न कूड़ा करकट को एक प्रकार से इकट्ठा करते हैं तो आपको पता होगा कि एक साथ सबको फेंक देते हैं या जला देते हैं कुछ चीज़ों को, तो उनका एक प्रकार से पहले हमें क्या करना चाहिए, अलग-अलग करना चाहिए। प्लास्टिक को अलग, कागज़ को अलग और जो धूल मिट्टी होती है उसको अलग करके अलग-अलग चीज़ों का अलग-अलग निपटान हमें करना चाहिए। दूसरा है रिसाइकलिंग। जितना संभव हो सके कूड़े करकट को रिसाइकल करना चाहिए। इससे नए उत्पाद बनाने में मदद मिलती है और कचरे की मात्रा एक प्रकार से कम हो जाती है। तीसरा है कंपोस्टिंग। जैविक कचरे को कंपोस्ट करना चाहिए, इससे खाद बनती है और जो पौधों के लिए बहुत उपयोगी होती है। विभिन्न प्रकार के जो कूड़े कचरे हैं अगर हम उनको कंपोस्टिंग करें तो उससे खाद बनेगा और जिससे पौधों के लिए एक प्रकार से उपयोगी होगा। लैंडफिल, जो कचरा रिसाइकिल या कंपोस्ट नहीं किया जा सकता है उसे हम लैंडफिल में डाला जा सकता है, लेकिन यह तरीका अंतिम विकल्प होना चाहिए। अगला है हमारा जलाए जाना। कुछ कचरे को जलाने से ऊर्जा प्राप्त की जा सकती है, लेकिन यह तरीका जो है पर्यावरण के लिए हानिकारक हो सकता है। तो हमें जो है एक प्रकार से लैंडफिल और जलाए जाना, ये क्रिया सबसे अंतिम चारा हमारा होना चाहिए। उसके पहले हमें जो भी ठोस कचरे हैं उसका विभिन्न प्रकार से हम, जैसे कि प्लास्टिक है, हम उसे इकट्ठा करके रख सकते हैं। विभिन्न प्रकार के कूड़ा करकट वाले आते हैं, उन्हें बेचेंगे तो वह ले जाकर रिसाइकिल के लिए उसे कारखानों में जो है पहुंचा देते हैं। तो अधिक से अधिक हमें ठोस कचरों का जो है निपटान करने के लिए रिसाइकिल सबसे ज़्यादा ज़रूरी होनी चाहिए। अधिक से अधिक चीज़ों को हम रिसाइकिल करके यूज कर सकते हैं, जिससे क्या होगा, रिसाइकिल करने से वह नए उत्पाद बन जाएंगे और उस ठोस कचरे का जो है हमारा प्लास्टिक जैसे है उसका निपटान भी हो जाएगा, साथ ही साथ उसका नया उत्पाद बन जाएगा। इन तरीकों को अपनाकर हम ठोस कचरे का निपटान कर सकते हैं और पर्यावरण को स्वच्छ रखने में हम मदद कर सकते हैं। तो यह आपका चैप्टर था जिसमें आपने मरुस्थलीकरण और ठोस कचरे के निपटान को अच्छे से पढ़ा। कुछ भी आपको डाउट रह गया हो तो आप कमेंट में पूछ सकते हैं।
और साथ ही साथ TELEGRAM चैनल पर इस वीडियो लेक्चर की जो भी पीडीएफ है अवेलेबल हो जाएगी, आप वहां से रिवीजन कर सकते हैं, अच्छे से तैयारी कर सकते हैं। तो ये आपका चैप्टर 6 यहाँ पर होता है समाप्त। अच्छे से आप पढ़ाई करिए, अच्छे से तैयारी करिए, एक लाइक वीडियो को अवश्य करिए, दोस्तों के पास शेयर कीजिए, एक कमेंट अवश्य कीजिए, जिससे हमें पता चले कि आपको हमारे जो लेक्चर्स हैं उनसे लाभ हो रहा है और अच्छे से अच्छे जल्दी से जल्दी हम syllabus को आपके कवर कर सकें। धन्यवाद, मिलते हैं अगले वीडियो में।